डियर चिल्ड्रन, स्वागत है आप सभी का। बच्चों, हम लोग जानते हैं कि जल ही जीवन है। अगर पानी दुनिया में ना हो तो शायद ये दुनिया ना रहे। हवा के बाद हम लोगों को सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत पड़ती है वह जल की ही है। तो इस चैप्टर में हम लोग आज जल के बारे में पढ़ेंगे। आइए देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये है यूनिट 4 वाटर, जल के बारे में इसमें बतलाया जा रहा है। और ये चैप्टर 4.1 है और ये Class 5 का साइंस बुक है। चैप्टर का नाम है Availability of Water, अर्थात पानी की उपलब्धता, पानी की मौजूदगी। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। Water present on the earth mainly in liquid form is also called liquid gold. पानी हमारी पृथ्वी में तरल के रूप में मौजूद है, जिसे तरल सोना भी कहा जाता है। It is perhaps the most important and wonderful liquid in the world. शायद यह दुनिया में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण और आश्चर्यजनक तरल है। Most of the earth surface, about three by fourth, is covered with water. Only one fourth of it remains about water. पृथ्वी के अत्यधिक भाग, लगभग तीन चौथाई भाग पानी से ढका हुआ है। सिर्फ एक चौथाई भाग पानी से बाहर है। We may say that we live on a watery world. हम लोग कह सकते हैं कि हम लोग एक जलीय दुनिया में रहते हैं। Although there is so much water on earth, about 97% of it is present in salty form in seas and oceans, not fit for our daily requirements. हालांकि पृथ्वी में पानी बहुत है, इसका लगभग 97% जल समुद्र और महासागर में नमकीन जल के रूप में मौजूद है, जो हमारी दैनिक आवश्यकताओं के लिए उपयुक्त नहीं है। Of the remainder 2.4% is trapped in the polar ice. शेष का 2.4% ध्रुव में बर्फ के रूप में जमा है। Ultimately there is very little amount of fresh water available for use by the living beings including we humans. अंततः सजीवों और मनुष्यों के उपयोग के लिए शुद्ध पानी बहुत कम मात्रा में यहाँ मौजूद है। Water from where in earlier time. पहले पानी कहाँ से पाया जाता था? During earlier times our grandparents used to obtain fresh water from different surface water sources. बहुत पहले हमारे दादा दादी साफ पानी उपयोग करने के लिए अनेक स्रोतों से जल प्राप्त करते थे। These sources were found in the form of lakes, ponds, streams and rivers. ये स्रोत झील, तालाब, नाला और नदी के रूप में होते थे।
As these sources were away from their habitats, they had to cover long distances to collect water. ये सभी स्रोत उनके आवास से दूर होते थे, उन्हें पानी लाने के लिए काफ़ी दूरी तय करना पड़ता था। Later, with the introduction of shallow dug well, people started exploring the ground water for their use. बाद में छिछले जगहों से परिचित होने के बाद लोगों ने भूमिगत जल को उपयोग करने के लिए कुआं खोदना शुरू कर दिया। They did not have to travel more for water. अब उन्हें पानी के लिए अधिक दूर नहीं जाना पड़ता था। Nowadays we get water easily. आजकल हम लोग आसानी से जल प्राप्त कर लेते हैं। People living in town and cities get water from public supply that sends it directly to their homes through pipes. अब जो लोग शहर या नगर में रहते हैं पब्लिक सप्लाई द्वारा जल प्राप्त करते हैं, जिसमें पाइप के द्वारा सीधे उसके घरों में पानी दिया जाता है। In absence of such supply, people depend on ground water sources using handpumps, tubewells and borewells. Supply नहीं मिलने की स्थिति में लोग भूमिगत जल पर निर्भर रहते हैं। इसके लिए वे हैंडपंप, ट्यूबवेल्स और बोरवेल का उपयोग करते हैं। Earlier the availability of fresh water was easier compared to today. आज की तुलना में पहले शुद्ध जल प्राप्त करना आसान था। Due to pollution and other factors, fresh water resource is dwindling day by day. प्रदूषण और अन्य कारकों के कारण शुद्ध जल का स्रोत दिन ब दिन सूखते जा रहे हैं। Worst affected are the poor people, unable to have the capacity to utilize ground water sources on their own. सबसे अधिक गरीब लोग प्रभावित हैं जो भूमिगत जल को उपयोग कर पाने में असमर्थ हैं। They have to depend on public supply और common hand pumps facility provided by different bodies. Way public supply पे निर्भर रहते हैं या सामान्य हैंडपंप पे या फिर किसी अन्य व्यक्ति द्वारा दी गई सुविधा को प्राप्त करते हैं। पियोस, पियोस का अर्थ है साधु या संत जो होते हैं उसे पियोस कहा जाता है। Pious are generally seen during summer in towns, cities, railway stations etc. सामान्यतः ग्रीष्म ऋतु के दौरान साधु संत को शहर में, नगरों में, रेलवे स्टेशन में इत्यादि जगहों में देखा जाता है। It is a facility provided by public, private, charitable organisation where free drinking water is given to thirsty people. प्यासे लोगों के लिए पब्लिक द्वारा या किसी निजी संस्था द्वारा मुफ्त में पीने के पानी की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है। In village areas, specially for long distance travellers, earthen pots filled with drinking water are kept under trees by the road side. ग्रामीण क्षेत्र में विशेषकर जहां से लंबी दूरी तय करने वाले यात्री गुजरते हैं, वहां घड़ों में पीने का पानी पेड़ के नीचे रोड के किनारे रखा जाता है। ओपन वेल्स, खुला हुआ कुआं।
जो कोई भी मतलब वहाँ से पानी खींचकर पी सकता है। इस तरह का ओपन वेल उसे कहा जाता है। डग वेल्स और open wells are being used even today, specially in village areas. विशेषकर गाँवों में आज भी लोग खुला कुआं का पानी उपयोग करते हैं। These wells are dug not so deep into the ground. इन कुओं को ज़मीन में अधिक गहराई तक नहीं खोदा जाता। With the help of bucket, rope and sometimes pulley, people take out water from these underground sources. भूमिगत जल को बाहर निकालने के लिए लोग बाल्टी, रस्सी और कभी-कभी पुल्ली का भी उपयोग करते हैं। बायोलिस, बायोलिस का अर्थ है सीढ़ी वाला कुआं। बायोलिस और step wells are commonly seen in Rajasthan and Gujarat states of our country. बावली या सीढ़ी वाला कुआं सामान्यतः हमारे देश के राजस्थान और गुजरात प्रांत में देखा जाता है। These are wells provided with steps from different sides to go inside the well to fetch water. वहाँ कुओं में विभिन्न प्रकार से सीढ़ियाँ लगी रहती है जिसके द्वारा कुएं के अंदर जाया जा सकता है पानी लेने के लिए। Some baolis were large enough to have demarcated areas for different purposes as such as for drinking water, bathing, swimming, meeting, etc. कुछ बावली काफ़ी बड़े होते हैं और उसमें अलग-अलग उद्देश्य के लिए अलग-अलग चिन्हित जगह होते हैं, जैसे पानी पीने का जगह, नहाने का जगह, तैरने का जगह इत्यादि। Baolis were regarded as a means of rain water harvesting and water conservation adopted by our ancestors. बावली को हमारे पूर्वजों द्वारा वर्षा जल संचयन के साधन के रूप में माना जाता है। What floats, sinks और मिक्सेस। क्या तैरता है, क्या डूब जाता है और क्या घुल जाता है। You put things like paper, wood, thermocol, stone, iron nails etc in a tub और बकेट ऑफ वाटर। आप एक बाल्टी या टब के पानी में इन चीज़ों को रखिए, जैसे कि कागज़, लकड़ी, थर्मोकॉल, पत्थर, लोहे की कांटी इत्यादि। You will see that some objects of the same shape and size like stone and iron nails sink while paper, wood and thermocol float on water surface. आप पाओगे कि कुछ चीज़ें उसी रूप और आकार में है, और जैसे कि पत्थर और कांटी डूब गए, जबकि कागज़, लकड़ी और थर्मोकॉल पानी की सतह पर तैर रहे हैं। This happens due to density, which is the amount of matter present in a given volume of a material.
यह घनत्व के कारण होता है जो किसी वस्तु की दी हुई मात्रा में मौजूद आयतन होता है। Objects denser than water sink and less dense objects float. अधिक घनत्व वाला वस्तु पानी में डूब जाता है और कम घनत्व वाला वस्तु तैरते रहता है। An object having equal density to water floats slightly below the surface of the water. जिस वस्तु का घनत्व पानी के बराबर होता है वह पानी की सतह के नीचे तैरता रहता है। Sometimes objects made up of denser materials float. कभी-कभी कोई वस्तु अधिक घनत्व वाला होने पर भी तैरता रहता है। For example, density of iron is more than water, but a ship made up of iron floats on water. Why? उदाहरण के लिए लोहे का घनत्व पानी से अधिक होता है, परंतु फिर भी लोहे से बना शिप पानी में तैरता रहता है, क्यों? It is because the weight of the ship is less than the water displaced by it. ऐसा इसलिए है क्योंकि जहाज में पानी की जिस मात्रा को घेर रखा है उसकी तुलना में जहाज का वजन कम है। Porous objects having cavities filled with air float on water. छिद्र युक्त पदार्थ में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिसमें हवा भरा रहता है, जिसके कारण वे तैरते हैं। Wood logs float on water due to this. लकड़ियों के लट्ठे इसी कारण पानी में तैरते हैं। एक्टिविटी, एक्टिविटी का अर्थ है क्रियाकलाप, इसका मतलब है कि उसको करके देखना। Take two glasses both half filled with water. दो ग्लास लीजिए, दोनों में आधा पानी भरिए। Pour some oil, mustard, coconut, kerosene etc in one glass and ink in the other. एक गिलास में कोई तेल जैसे कि सरसों, नारियल, केरोसिन इत्यादि कोई भी तेल डालिए और दूसरे में स्याही डालिए। What happens, क्या होता है? Oil does not mixes with water, it floats on water surface. तेल पानी में नहीं घुलता है, यह पानी की सतह पर तैरता रहता है। In other glass ink mixes with water. दूसरे ग्लास में स्याही पानी में घुल जाता है। The liquids which mix with water are called miscible liquids and those do not mix with are called immiscible liquids. जो तरल पानी में घुल जाता है उसे घुलनशील तरल कहते हैं और जो पानी में नहीं घुलता है उसे अघुलनशील तरल कहते हैं। वाटर ये यूनिवर्सल सॉल्वेंट, जल विश्वव्यापी विलायक। Water is a good solvent, जल एक अच्छा विलायक है। It dissolves a large number of solids such as sugar, common salt, glucose powder, copper sulphate, potassium permanganate, carbon dioxide, oxygen etc. यह अधिकतर ठोस पदार्थों को घोल सकता है जैसे चीनी, नमक, ग्लूकोज, कॉपर सल्फेट और जो भी नाम यहाँ पे दिया हुआ है इन सारी चीज़ों को जल अपने अंदर घोल सकती है।
Substances which dissolves in water are called soluble substances and those that do not dissolve in water such as sand, stone, chalk, nails, wood, wax etc are called insoluble substances. जो पदार्थ पानी में घुल जाता है उसे विलेय पदार्थ कहते हैं और जो पदार्थ पानी में नहीं घुलते जैसे कि बालू, पत्थर, चौक, कांटी, लकड़ी, मोम इत्यादि को अविलेय पदार्थ कहते हैं। सॉल्यूशन, सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट, विलयन, विलेय और विलायक। A liquid that contains a dissolved material is called a solution. जिस तरल में कोई वस्तु घुला हुआ है उसे विलयन कहते हैं। The substance that dissolves in a liquid is known as a solute. जो वस्तु तरल में घुलता है उसे विलेय कहते हैं। The liquid in which the solute dissolves is called a solvent. जो तरल घुलनशील वस्तुओं को घोलता है उसे विलायक कहते हैं। नमक या sugar plus water equal to salt या शुगर सॉल्यूशन, मतलब नमक या चीनी को लेते हैं और उसको पानी में मिला देते हैं तो वो हमें नमक या चीनी का सॉल्यूशन मिलता है, मतलब उसका शरबत मिलता है। सीधे शब्दों में जानिए कि वो शरबत बन जाता है। मेजरमेंट ऑफ ए लिक्विड, तरल का मापक। Any liquid like water, oil, milk etc is measured by its volume. कोई तरल जैसे कि पानी, तेल, दूध इत्यादि को इसके आयतन द्वारा मापा जाता है। The volume of a container filled with any liquid is equal to the volume of that very liquid. किसी मापक का आयतन सभी तरह के आयतन को एक समान मापता है। Volume is generally measured in millilitres and litres. आयतन का सामान्य मात्रक मिलीलीटर या लीटर होता है। We use measuring cylinder having marking indicating volume in millilitres और litres to know the volume of any liquid. हम लोग सिलेंडर को मापने के लिए उसमें चिन्हित मिलीलीटर या लीटर के निशान से उसके तरल के आयतन को जानते हैं। 1000 millilitres equal to 1 litre, 4.55 litres equal to 1 gallon. तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। यह है इस चैप्टर का क्वेश्चन, आंसर द फॉलोइंग। या 1 नंबर पे आपको 5 क्वेश्चंस दिया गया है और 2 नंबर पे फिल इन द ब्लैंक्स भरने के लिए दिया गया है, 3 नंबर पे मैच द फॉलोइंग है और 4 नंबर पे यहाँ पे इसका नाम मांग रहा है, जैसे कि 2 वाटर सोल्यूबल सब्सटेंसेस, जो चीज़ें पानी में, दो ऐसी चीज़ें जो पानी में घुल जाती हैं, इस तरह के दो एग्जाम्पल मांग रहा है। तो इसमें एग्जाम्पल यहाँ पे भरा हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को इन सबका आंसर बना के दिखाता हूँ। ये है चैप्टर 4.1 का question answer. Answer the following. Define density. The amount of matter present in a given volume of a material is called density.
Why is water called a universal solvent? Water dissolves a large number of solids, therefore it is called a universal solvent. What is solution? A liquid that contains a dissolved material is called a solution. Which liquid floats on water surface? Name three of them. The liquids do not mix with water, it floats on water surface, such as mustard, coconut, kerosene, etc. What is volume? The amount of space occupied by a substance is called volume. Question number 2 में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, तो इसका यहाँ पे डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है, आप इसे देखकर अपनी बुक में भर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 में मैच द फॉलोइंग दिया हुआ है, तो इसका भी यहाँ पे डायरेक्ट आंसर दिया हुआ है, आप इसको देखकर अपने बुक में मैच कर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 4 में नेम द फॉलोइंग, यहाँ पे नाम, दो नाम लिखने के लिए बोला गया है, तो यहाँ पे मैंने दो नाम लिख दिया है। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर हमारी वीडियो से आपको पढ़ाई में थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह के चैप्टर का और वीडियो पाने के लिए हमारे इस चैनल को Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।